आप चाचा के हाथ में एक एंड्रॉइड फोन देख रहे हैं, अब इसका मतलब क्या है? चाचा तो खेती करते हैं लेकिन ये डिजिटली हो करके खेती कर रहे हैं। चाचा, आप ये मोबाइल से खेती के बारे में कुछ सीखते हैं कि नहीं सीखते हैं?
हमको इसे यूट्यूब से ज़्यादा जानकारी मिलती
नमस्कार दोस्तों, अगर आप इस समय मार्केट में टमाटर लेने के लिए जा रहे होंगे तो कभी आप सोचे नहीं होंगे कि टमाटर का इतना ज़्यादा रेट कैसे हो सकता है। इस बार आप देख रहे हैं कि टमाटर 100 रुपये से 150 रुपये तक पर केजी आपको मार्केट में मिल रहा है। इतना रेट क्यों गया, इतना रेट हर साल क्यों नहीं जाता है? दोस्तों, आज हम सीधे ग्राउंड स्तर पे आकर के आप लोगों को किसान के खेत में मिलाने वाले हैं। क्या जो आप मार्केट में इतना रेट देख रहे हैं, ये रेट किसानों तक भी पहुंच रहे हैं कि नहीं पहुंच रहे हैं? बीच के बिचौलिया इसे लेकर के जा रहे हैं। इसका फायदा किसानों को कितना मिल रहा है, आज हम ये सीधे किसानों की जुबानी समझने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको किसान से मिलाते हैं और सारा सब कुछ क्या माजरा है हम आपको समझाते हैं। दोस्तों, आज हम उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले के भानपुर गांव में मौजूद हैं और वहां के किसान से हम आपको सीधे मिलवा रहे हैं। तो चलिए उनसे हम आपका परिचय करवाते हैं।
है।
नमस्ते चाचा, हमने आपके टमाटर को देखा और आपका टमाटर बढ़िया लगा और टमाटर में क्या रेट चल रहा है सबको पता है।
जी। टमाटर तो इस समय जो है बहुत हाई रेट रहा है, इसके पहले डाउन था।
हाँ, तो ये रेट जो इस समय मिल रहे हैं, इससे किसानों की क्या स्थिति है?
किसानों की स्थिति इस समय तो अच्छी है, लेकिन फिलहाल फसल नुकसान हो गई है।
अच्छा, मतलब ये जो 2-4 दिन के रेट किसानों के लिए मिल रहे हैं इतना ज़्यादा, तो मतलब इसके लिए किसानों के मुंह पे, चेहरे पे ये एक मुस्कुराहट लाने की वजह है।
हाँ, 2-4 दिन में क्या। हाँ, मुस्कुराहट तो है ही है, लेकिन अब जिसका नुकसान हुआ उसके लिए तो दिक्कत है ही है।
हाँ, मतलब अच्छा, वैसे जो इस समय मार्केट में खरीदने जाते होंगे हमारे शहर के लोग, वो लोग तो यही सोचते होंगे किसान तो बहुत खूब कमा रहा है, तो क्या ये चीज़ सही है?
अरे वो तो सोचेंगे, लेकिन इधर खेती में जब आके देखेंगे तब उनको लगेगा कि ऐसा नहीं है ना।
दोस्तों समझिएगा, देखिए हम आज ये वीडियो शूट करने के लिए आए हैं और बारिश हो रही है।
तो
हम आए हैं, चाचा से मिले हैं, बारिश हो रही थी तब भी चाचा अपने खेत में काम कर रहे थे, फसल को तोड़ रहे थे, और हम आप लोग क्या हैं कि अपने घरों में बैठे हैं। ये चीज़ सही है ना?
जैसे हम लोग दोपहर में जब 12-1 बजे होता तभी तो तोड़ के लेके जाते हैं मार्केट में, मंडी पहुंचाते हैं।
हाँ, तब मंडी हम लोग पहुंचाते हैं।
अब बरसात हो रही है, टमाटर तोड़ रहे हैं।
और कभी कभी तो ऐसे देखिए, आप देख सकते हैं दोस्तों कि बगल खेत में पानी भी भरा है और हमें एक दो बार हमें अपना वीडियो भी बंद करना पड़ा कि बारिश आ जा रही है। तो इस स्थिति में किसान काम कर रहा है, लेकिन इसके वजह भी किसान को ये रेट नहीं मिल पाता है जो रेट मिलना चाहिए।
अब शुरू में टमाटर का रेट थोड़ी था, जैसे 8 रुपया 10 रुपया,
शुरू में आप जब शुरुआत किए हैं तो रेट आपको कितना मिला है
7 रुपया 8 रुपया इसे मिला।
और आज कितना मिल रहा है? नहीं, ये 7-8 रुपए क्या, 7-8 रुपए केजी।
अब आज तो केजी केजी अब इस समय तो का बोलते 80 रुपया 100 रुपया है।
आज क्या रेट है? 80 रुपए से 100 रुपए। अब दोस्तों, अगर ये रेट किसानों को मिला करे तब तो मान के चलिए उनके प्रॉफिट की बात है, लेकिन अगर 7-8 रुपए मिल रहे हैं तो क्या आपकी मजदूरी या आपकी लागत उससे निकलेगी?
अरे अब उसे हार्वेस्टिंग और ट्रांसपोर्टिंग का खर्चा तक नहीं आता था, लेकिन क्या करें, फसल से लेके जाना पड़ता था।
तो अब यही चीज है दोस्तों, इसी वजह से कोई किसान नहीं चाहता है कि हमारा बेटा किसानी करे।
यही कारण है।
अब यही कारण है, लेकिन मार्केट है कभी उतार चढ़ाव तो लगेगा ना।
तो चलिए, वैसे आज हम आपसे समझते हैं कि आप जब शुरुआत किए थे उस समय कितना तोड़ रहे थे माल इस खेत से
अब उस समय जो शुरुआत हुआ था मई में, तो 4 कुंटल से 4 कुंटल, हाँ 4 कुंटल, 5 कुंटल, 6 कुंटल, अधिकतम मतलब 9 कुंटल तक हम तोड़े हैं।
शुरुआत किए थे? अच्छा, ये कितना खेत होगा जो हम प्लाट देख रहे हैं जहाँ पे खड़े हैं?
लगभग आधा आधा एकड़ होगा।
आधा एकड़। तो सबसे ज्यादा आप यहाँ इससे मतलब कितना माल तोड़े हैं इस खेत से?
इसके से मई तक हम जो है 150 कुंटल तक माल तोड़े।
अच्छा, एक दिन में अगर देखा जाए, एक दिन का निकाला जाए
एक दिन का मतलब अधिकतम हम 9 कुंटल तक तोड़े।
9 कुंटल तक एक दिन का। दोस्तों हम जहाँ से बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले से, हमारे यहाँ गन्ने की खेती बहुत ज़्यादा मात्रा में होती है और यहाँ के कुछ ही किसान हैं जो हट करके काम करते हैं। और जो किसान भाई ये खेती किए हैं, इनका उत्पादन अगर आप सुनेंगे या हमारे यहाँ के जो भी किसान सुन रहे हैं वो सुनकर विश्वास नहीं कर रहे हैं। और कुछ किसान भाइयों का तो ऐसा कहना है कि हम अब गन्ने की खेती ना करके टमाटर की खेती करेंगे। लेकिन जो किसान भाई ऐसा सोच रहे हैं, क्या वो फायदे में आएंगे, इससे फायदा ले पाएंगे टमाटर से?
rate रहेगा तो फायदे में रहेंगे।
अरे हाँ, रेट रहेगा, लेकिन क्या उनको जानकारी है कैसे खेती की जाती है?
अब जानकारी जुटाना पड़ेगा ना, जैसे खेती
आपको कितने साल में ये खेती करने की आपको कितने साल में अच्छी जानकारी हो गई कि हम इससे?
हम 2 साल से लगभग किए हैं, पिछले साल भी किए थे, इस साल भी किए हैं।
दोस्तों ये चीज़ समझने के लिए हमारे चाचा को 2 साल लगा है कि हम किस स्थिति में कब टमाटर की खेती करें, कब इससे अच्छा रेट मिलेगा और उत्पादन कैसे ज़्यादा मिलेगा। और दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि इतना जितना उत्पादन हमारे चाचा ने लिया है और कौन सी वैरायटी उन्होंने लगाई है, कैसे कैसे लगाई है, अगर ये सारी डिटेल आप स्टेप बाय स्टेप जानना चाहते हैं तो कमेंट में लिखिएगा, हम उसका डिटेल वीडियो आपके लिए चाचा के साथ में लेके आएंगे। तो चाचा, इस समय आपका माल कितना निकल रहा है?
इस समय 4 कैरेट 3 कैरेट ऐसे निकल रहा है।
तो 4-3 कैरेट का कितना दाम हो जाता होगा?
अरे 4-3 कैरेट का मतलब इस समय के हिसाब से तो मान के चलिए कि 45 ऐसे निकलता है।
15 तिया 45।
4500 से 5000 का इस समय एक दिन में काम हो रहा है। लेकिन जब आप 9 कुंटल तोड़ते थे तब कितना रेट आता था?
अरे 9 कुंटल तोड़ते थे तो वही 9 रुपया 10 रुपया किलो बिकता था, 8 रुपया किलो तो बिकता था।
तो मतलब 8-9 हजार का काम तब भी हो जाता था दोस्तों। लेकिन 8-9 रुपए कोई रेट नहीं होते हैं। इतने में अगर आप मजदूर लेकर के काम करते हैं, तोड़ाई करवाते हैं, या फिर इसमें जो दवा मारना होता है इसकी देख रेख, वो भी नहीं आता। आप देख सकते हैं कि ये गांव से बाहर है, इसको रखाने के लिए माचा रखा गया है और यहाँ पर आदमी रात भर रह करके इसकी रखवाली करता है, जो छुट्टे सांड जानवर बहलिया होते हैं उनसे बचाने के लिए। और उस स्थिति में तब यहाँ से माल निकल करके तब बाजार में जाता है और तब आप तक पहुँचता है। दोस्तों हमने यहाँ पर तो सारी बातें कर ली, लेकिन एक बात अब हम जो मुद्दे वाली बात है करते हैं। इस बार जो इतना रेट गया है हाई, क्या रीजन रहा है चाचा इस बार जो इतना रेट हाई गया है?
वही चक्रवात आने की वजह से जो है फसल बर्बाद हो गई है और काफ़ी तेज हवाएं लू चलने की वजह से फसल बर्बाद हो गया।
अच्छा, ये जो किसान भाइयों इस बार जो चक्रवात आई थी कहीं कहीं पर तो एकदम फसल को बर्बाद कर गई, और उससे जो लूह चली, वो लूह चलने के वजह से भी फसल खराब हो गए।
हाँ,
तो अब जहाँ पर फसल बचे हुए हैं तो जाहिर सी बात है कि वहाँ के किसान रेट अच्छा लेंगे, और जब सप्लाई कम होंगी तो जब
रेट लेंगे। जैसे मार्केट में माल कम होगा तो डिमांड बढ़ेगा तो हाँ जाहिर सी बात।
डिमांड बढ़ेगा तो जाहिर सी बात रेट बढ़ेगा। दोस्तों देखिए, हम आप लोगों के लिए बारिश में खड़े होकर के वीडियो बना रहे हैं, तो आप लोग हमें सपोर्ट करने के लिए दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और अपने किसान भाइयों के साथ शेयर करिएगा। हमें आप अपना सपोर्ट देते रहिएगा, जिससे हम आप लोगों के बीच इसी तरीके से वीडियो लाते रहें। किसान भाइयों, यहीं पर हम जान लेते हैं कि हमारे जो किसान होते हैं इसका मार्केटिंग कैसे करते हैं। चाचा, आप इसका मार्केटिंग कैसे किए थे?
हम मार्केटिंग यहाँ से हम लोग तोड़ के जाते हैं मंडी में, मंडी में हम लोग अपना बेचते हैं।
अच्छा, तो मंडी, अच्छा मंडी में आप बेचते हैं। अगर आप हमारे दर्शकों को कुछ कहना चाहें, उनको कुछ बताना चाहें, तो आप क्या कहना चाहेंगे?
जैसे अब दर्शकों को हम यही कहना चाहेंगे कि जैसे ये लोग मतलब ग्राहक जो छुट्टे व्यापारी हैं, ये हम लोगों से माल लेंगे तो ताज़ा माल पाएंगे और हमारा माल बिकेगा इनसे तो थोड़ा इनको बिचौलिए से फिर से नहीं मिल लेना पड़ेगा।
जी हाँ हाँ हाँ।
और
हम बताते हैं चाचा का सार क्या कहने का। दोस्तों चाचा ये कहना चाह रहे हैं कि अगर आप मंडी में जो हमारे भाई शहरों से हैं जो सब्जी लेने के लिए जाएं, वो ऐसे मतलब बेचने वाले को खोजे वहाँ पे जो किसान हो, खेती से लाता हो, उस
ये किसानों से लेंगे तो थोड़ा आराम होगा,
आराम उनको ये होगा कि उनको ताजा माल मिल जाएगा।
ताज़ा माल मिलेगा और किसानों का माल ही बिक जाएगा तो उसमें उनको प्रोत्साहन मिलेगा।
और दोस्तों इसका एक हाँ प्रोत्साहन मिलेगा। दोस्तों जाने अनजाने में आप एक काम ऐसा भी करेंगे कि जब आप किसान से सीधे माल लेंगे तो उनको दो पैसे मिलेगा, और जब दो पैसे उनको ज़्यादा मिलेगा तो एक प्रोत्साहन हमारे किसानों को मिलेगा कि हम खेती करें।
हाँ।
नहीं तो अगर आप बिचौलियों को देखेंगे, सजी सजाई जो दुकान होती है ये सब बिचौलिए वाले होते हैं जो बीच से माल लेकर के आते हैं, और वो आपको किसान से महंगा भी माल देते हैं।
हाँ,
तो जब आप सीधे ताज़ा नहीं मिलेगा, और जब आप सीधे किसान से लेंगे दोस्तों तो आप किसानों को भी प्रोत्साहित करेंगे और आप भी ताज़ा माल पाएंगे, और जाने अनजाने में आप किसानों को सपोर्ट भी करेंगे पीछे से, और जो आपके लिए खेती करेगा।
महंगा भी देंगे ताज़ा नहीं मिलेगा उनको, किसान से लेंगे ताज़ा मिलेगा।
नहीं दोस्तों, हम आप भूखे मर जाएंगे, हमको माल नहीं मिल पाएगा, फसल नहीं मिल पाएगी, हम कहाँ से खाएंगे। चाचा ऐसे ही है।
हाँ, ऐसा ही है।
दोस्तों आप हमारे साथ और भी किसान देख रहे हैं और ये लोग भी चाचा का देख करके खेती चालू किए हैं। इनका जो इतना उत्पादन निकला है इनसे प्रोत्साहित हुए हैं। दोस्तों आप लोग एक चीज़ नोटिस किए कि नहीं नोटिस किए, आप चाचा के हाथ में एक एंड्रॉयड फ़ोन देख रहे हैं। अब इसका मतलब क्या है, चाचा तो खेती करते हैं लेकिन ये डिजिटली हो करके खेती कर रहे हैं। चाचा आप ये मोबाइल से खेती के बारे में कुछ सीखते हैं कि नहीं सीखते हैं?
हमको इसे यूट्यूब से ज़्यादा जानकारी मिलती है ना, यूट्यूब से जानकारी लेकर के हम
जानकारी मिलता है। दोस्तों हमारे ही जैसे जो लोग यूट्यूबर हैं, खेतों में जा करके इतने बारिश में धूपों में आप लोगों के लिए वीडियो बनाते हैं, और ऐसे ही किसान हैं जो देख करके इससे प्रोत्साहित होते हैं और वो खेती में आ रहे कुछ ना कुछ सीख रहे हैं।
सीख रहे हैं।
किसान भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि इसका डिटेल वीडियो आप लोगों के बीच में आए, लगाने का समय क्या है, कौन सा बीज चूज किया गया था, क्या तरीका अपनाया गया था, कितना ज़्यादा उत्पादन मिला और यहाँ के किसान कैसे प्रोत्साहित हो रहे हैं, तो इसके लिए आप कमेंट करिएगा। और दोस्तों आप हमें अपना सपोर्ट दीजिएगा, लाइक करिएगा।
चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा और फिर मिलेंगे इसी प्रकार से एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। और किसान भाइयों, अगर आप चाहते हैं कि हम इसी प्रकार से ग्राउंड पे किसानों के साथ जाके मिल करके उनसे बातचीत करके आप लोगों के वीडियो लाएं, तो उसके लिए भी आप कमेंट में अपना राय दीजिएगा। तो फिर मिलेंगे इसी प्रकार से एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।